जोहार, नमस्कार, नव भारत मंथन में आप तमाम दर्सकों का स्वागत हैं, आज हम कौमी एक्ता भारतिय संस्कृती की संभाहक इस विषय पर चर्चा के लिए मंथन के लिए उपस्थित हुए हैं, हमारे साथ आज इस गंभीर विषय के चर्चा के लिए अतिति के रूप में शामिल हो रहे हैं, आप स्रीमान डॉक्टर जंग वहादूर पांडे जी, आप अवकास प्राप्त हिंदी प्राध्यापक हैं, दूसरे जो अतिति हैं, शहरोज कमर जुहार, आप पत्रकार हैं, हर विष्यों पर गंभीर तिक्ष्र नजर रहती हैं, लिखते हैं, शायर भी हैं, हमारे साथ तीसरे अतिति के रूप में शामिल हो रहे हैं, डॉक्टर हदायतुला, आप अलकुरान एकैडमी के निदेशक हैं, उसी तरह आप डॉक्टर लता स्री जी हैं, लता स्री जी मारवारी कॉलेज के हिंदी विभाग में असिस्टिन्ट प्रोफेसर हैं, आप सभी तीतियों का हमारे स्टूडियो में स्वागत है, हम विषय की गमहीरता और विषय पर परचर्चा से पहले हम आपको कुछ ऐसे विषयों पर आपका ध्यान निक्षेप करवाना चाहेंगे, जिसके माध्यम से आप ये समझ पाएं कि आने वाला जो हमारा जो ये विषय है, वो कितना गंभीर है और कितना समेचीन है, सबसे बड़ी बात ये है कि भारत की जो अनादिकाल की परंपरा रही है, वो सुईकारिता की रही है, और सुईकारिता की जो परंपरा होती है, वह किसी भी मत, पंथ, संपरदाय, भाशा को अपने आज फोकस करेंगे हमारे भारत की संस्कृति के साथ ही साथ जो वर्तमान का शम्विधान है हम उस पर भी थोरी बहुत चर्चा करेंगे पाड़े जी जो हमारी संस्कृति है भारत, भारती, भारतियता और जो हमारी सभ्यता है उसमें स्वीकारिता जो हम लोग दावा करते हैं वो कितना हद तक दावा करते हैं और कितना हद तक सही है राष्ट कभी मैथली शरंगुप्त ने भारत की भारती की प्रसंसा करते हुए लिखा है कि मानस भवन में आर्ज जंग जिसकी उतारें आरती भगवान भारत बरस में गूंजे हमारी भारती हो भद्र भावद भावनी हे भगवती हे भगवते शीतापते सीतापते गीतामते गीतामते गौतम चोद्री जी भारतीय संस्कृती की आवधारणा शमरस्ता है लेकिन भारतीय संस्कृती की इस आवधारणा पर हम कुछ कहें उसके पहले भारत की आवधारणा पर हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे कि भारत पराचीन देश रहा है और यह दो वर्णों के योग से बना है भा, घन, रत और इसके पांच अभी प्राय हैं भा का अर्थ ग्यान होता है और रत का अर्थ लीन होता है अर था तो वह देश जो ग्यान में लीन हो भा का अर्थ शत होता है और रत का अर्थ लवलीन होता है अर्था तो वह देश जो शत में लवलीन हो शत की खोज में सन्नद हो भा का अर्थ प्रकास होता है और रत मने लीन वह देश जो प्रकास में लीन हो और भा का अर्थ भासित होना है प्रकास रत मने लीन वह देश जो प्रकास की खोज करता हो और भारत का अंतिन जो अर्थ है भा का अर्थ भरन पोशन करना होता है लालन पालन करना होता है पल्लवन बर्धन करना होता है और रत का अर्थ लीन इसलिए वह देश जो दूसरों का भरण पोशन करे सब का भरण पोशन करे वह भारत है इसलिए मैं इस संदर्व में राम चरित मानस की एक पंक्ति का उलेख करना चाहूंगा कि चक्रवर्ती समराथ दसरत ने अपने चारों पुत्रों के नाम करन के लिए जब गुरु वसिष्ट को बुलाया तो राम का लक्षमन का और सत्रुगन का नाम करन किया लेकिन भरत के नाम करन के संदर में वसिष्ट ने लिखा कि विश्व भरण पोशन कर जोई और ताकर नाम भरत अस होई यह दूसरा बालक जिसका नाम भरत होगा यह विश्व भरत का भरण पोशन करेगा चौधरी जी मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि भारत की जो अवधारणा है इन सभी शब्दों से समन्वित है और भारत ज्यान का पुजारी, सत्त का अर्वेशत, प्रकास का ग्रही, विश्भरन पोशन का सत्यानुरागी और सब के हित की बात करने वाला देश है इसलिए आज भारत मन्थन कार्ज करम में एक गंभीर विशे परपरिचर चाप कर रहे हैं और मैं आपका स्वागत करता हूँ और ये भारत की अउधारना से अपने दर्सकों को बताना चाहता हूँ डॉक्र साब बहुत गंभीर बात आपने कहा कि भारत भरन पोशन करने वाला भारत ग्यान की धर्ती भारत प्रकास की धर्ती हिदायत अलजी आपको जो ये डॉक्ट साफ ने जो गंभीर बाते कही है बेशाय जो चेरा है जो भरन पोशन करने वाला तो आपको क्या लगता है इस संदर्व में ये डॉक्टर साफ ने बहुत कम वक्त में आपने बहुत पीमती बात की जो के भारत का एक डेफिनेशन आपने बेयान किया बिलकुल यही सच है और इसी बुनियाद पर हम ये दावे के साथ कह सकते है कि हमारे भारत को, हमारे हिंदुस्तान को सोने का चुड़िया कहा जाता है इसलिए कि इसमें एकता में अनेकता है गंगा जमुनी तहजीब अगर देखनी हो तो आप हमारे इहां देखें बुल तो ये बिलकुल हकीकत है कि शुरू से ही अगर हम देखेंगे तो ये मुल्क रिशी मुनियों का, बुजर्गों का और वल्यों का मुल्क रहा है जिसके बुनियाद पर आज हमारे अंदर इतनी मुहबबत, इतनी भाईचारगी आ गई है कि हम अगर देखते हैं, मतलब ऐसे लोगों के लिए ये मेरी बात एक गाल पे तमाचा है जो कि कहते हैं, भारत के ओपर किसी तरह की इल्जाम लगाते हैं कि आप زिंदा की बात न करें, अगर आपको देखना हो तो मुसलमान और मैं हिंदू की बात नहीं करता, गैर मुसलमान इसलिए के हिंदू से एक छोटा केन्वस बनता है और गैर मुसलमान कहेंगे तो सिक इसाई जितने हमारे भाई है वो सारे इसमें शामिल हो जाते हैं तो मुसलमान का जनाजा हो या गैर मुसलमान का अर्थ ही दोनों हालत में हमें रोड पर चलते हुए दिये देखने के लिए सरियाम मिल जाता है कि जब भी कोई गुजरता है तो चाहे वो किसी भी काश्ट का हो वो रुक के या तो हाथ जोड़के परातना करते हैं या तो अपने मन में थोड़ी देर सर जुका के उनके लिए दूआ करते हैं के है इश्वर ये चाहे जैसे भी मतलब जो भी कीए हो अपने जिंदगी में जो भी इन से गल्पी को ताही हुई हो आप इन्हें च्छमा करें और इनको स्वर्ग में डाल दें तो ये हमारी शनाखत है ये हमारी पहचान है कि हम जिन्दा तो छोड़ेना जो मुर्गा हैं उनकी भी हम इतनी इतनी इज़त करते हैं और उनसे भी हम इतनी महबबत करते हैं बहुत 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 बतलब गम बावारी बात आपने हिदायत अला जी आपने कहा कि कहीं हमारी जो संस्कृती है इतनी सुईकारिता वाली संस्कृती है कि क्या सरों जी सुईकारिता हमारी संस्कृती डॉक्साब ने जो कहा हिदायत अला जी ने जो कहा आपको क्या लगता है बहुत सही बात कह रहे थे पांटी सर अब मैं ये कहूंगा कि दरसल बात ये थी कि पहले किसी देश के अधार नहीं थी प्रिविश्यू कही भारत कहा जाता था अब भारत का च्छेत्रफल सिर्व आज का भारत नहीं था। वो भारत तो भारत मैंमान तक फेला वा था। अज जो च्छतिस देश है उसे हमें भारत के ही टुकुड़े के लिगल है। अखंड भारत था, ब्रहतर भारत था, उस समय वह भारत क्या वह विश्व था, भारती विश्व था दर असल, उस समय विश्व के मानचीतर प्राड कोई देश था यह नहीं, सिर्फ भारती था वह, और समरस्ता के बात यह कहूंगा, कि कई देश विदेश से आए, कई आकर्म के लोग धर्व परचार के लिए आए, के लोग वयापार के लिए आए, और के लोग चले गए, अब बहुत से लोग इसी संस्किर्ती में रच बस गए, उसका मैं एक उधारण दूँगा, कि नमाज शब्द, मुस्लिम सुसाइटी में नमाज क्या उधारणा है, प्रात्ना के लिए, जबकि इसका मूल शब्द जो है, सला है अर्वी में, लेकिन भारत में नमाज क्यों कहा जाता है, प्रिविश्व में आप कहीं भी चले जाएंगे, सला ही कहा जाता है, सलात कहा जाता है, नमाज नहीं कहा जाता है, अब सिभ भारत में नमाज क्यों कहा जाता है, इस नम अर्थ होता है नमन करना और अजिकार्थ यह होता है कि ऐसी शक्ति जिसने ना किसी को जन्म दिया हो ना उसको किसी ने जन्म दिया हो वो शक्ति इश्वर किये उसको किसी ने जन्म नहीं दिया है ना वो किसी को जन्म देता है ऐसी शक्ति को नमन करना नम दन अज नमाज बना वह फारस में जाकर नुखता लग जाता वो नमाज हो जाता है मैं ये बात दावे के साथ कहता हूं विश्व के किसी कोने में चले जाए नमाज शब्द आपको नहीं मिलेगा सिर्फ वहीं मिलेगा जो मैंने पहले बात की पैतिस देश जो हमारा विरत्र भारत था अफ़ानिस्तान श्री लंका नेपाल खंदार में मार्ट चोड़ चोड़ जो टुबाइको जो विश्व के देश है यह सारे देशे तो इससे बड़ी समरस्ता किया होगी बहुत कमाल जी ने तो जो भारत की संस्कृती की जो विशेस्ता है उसकी पूरी व्याख्या की जो यह कहां तक आपको लगता है कहां तक स्विकार्यता है बारत की संस्कृति में बहुत वहवारिक बात इस पर करना चाही हूँ क्योंकि मेरे काफी आधरनी लोग बैठे हैं जोनोंने बहुत अच्छी बाते कह चुकी हैं मैं आज और अभी के संदर्ब से जोड़ती माना जा रहा है हमने बहुत सारे नवजागरन देखे हैं पुनरजागरन देखा है और इन सब का प्रभाव हमारे उपर पड़ा है यांत्र की का और धोग की करन का पुझी वात का समाज वात का कई सारी चीजे बहुत सारे स्टेज हमने गुजार करके आज हम जहां खड़े हैं वहाँ हैं और इस सब के बावजूद जहां एक वेक्ति अपने आप से खुस नहीं है कोई एक वेक्ति कहदे खड़ा होकर कि मैं अपने आप से खुस हूं मैं इसे मान नहीं सकती हूं कोई वेक्ति अपने आप से खुस नहीं है अपने परिवार से खुस नहीं है अपने प और बने रहेंगे ये हमारी सबसे बड़ी समरस्ता है बहुत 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 अच्छी बात आपने कहा कि अंग्रेज जो कह करके गए थे कि भारत बट जाएगा एक वाक्या है कि अंग्रेज एक अपसर जब वहादुरसा जफर को एरिस्ट किया तो नहीं वहाद बिए नहीं है खैर मांगो जान की ऐ जफर थंडी होई समसीर हिंदुस्तान की तो जफर ने कहा कि गाजियों में बू रहेगी जम तलक इमान की तक दी लंडन तक चलेगी तेक हिंदुस्तान की ये जो संस्कृति की ताकत है और आज हम देख रहे हैं कि हमारे हमारे मुल्क के लोग आज इंगलैंट पर सासन कर रहे हैं हमारे मुल्क के लोग हाँ अमेरिका पर तो डग साब ये जो गाजियों में बू रहेगी तो गाजियों में बू रहने की बात है जो सुगंध रहने की बात है जो करांतिकारी वा कितना प्रभावित कर रहा है। चौधरी जी अपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। भारतिये संस्कृती की जो मूल भूत विशेस्ताएं हैं। उत्याग, इमानदारी, सही सूनता, सेवा, परोपकार, कश्ट सही सूनता, बसुधयु कुटुम्बकम की भावना, इमानदारी, शत्य। ये कुछ ऐसे जीवन मुल हैं जो भारतिये संस्कृती और भारत की आत्मा हैं। इन ही मुल्यों के आधार पर गाजियों में भू बनी रहेगी, जब तक हम नेक रहेंगे, जब तक हम एक रहेंगे, किसी की दाल गलने वाली नहीं है। इसलिए भारतिये संस्कृती की महत्तुपुन विशेस्ता है आचार्ज देवो भवा, गुरु देवता की तरह, सिक्चक देवता की तरह हैं। मात्री देवो भवा, माता देवता, पित्र देवो भवा, अतीथी देवो भवा, यह भारत की जो संस्कृती है, यह विरल संस्कृती है। और इन्ही जीवन मुल्यों के बल पर भारत आज तक भारत बना हुआ है। और दुनिया में अपना पल्चम लहरा रहा है। आज विश्व में भारत की पूछ हो रही है, तो इन्ही जीवन मुल्यों के कारण मैं आपको बताऊं कि भारत विश्व गुरु था, और अब साइपर, जो आपने कहा कि भारत की संसकृतिप, भारत की सभिता पहंसा है, तो जो निरंतर्टा है, वो बनी हुई है, और हमारी जो इमानदारी है, हम इसको इसलाम के परिप्रिक्श में जरा भारत को इसलाम की दृष्टी से कैसे इस्लामी कांसेप्ट किस परकार देखता है गौतम जी आपने बहुत अच्छा सवाल किया के इसलाम इसको किस नजरीय से देखता है मजध इसलाम में जिस तरह से हमें अपने कुरान की हफाज़त करनी है उसी तरह से हमें अपने मुल्क की भी हफाज़त करनी है और जो मुसल्मान हैं अगर वो अपने एक हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में यहां के सम्वीधान को नहीं रखते हैं तो वो मुसल्मान हों ही नहीं सकते हैं क्योंकि मसल्मान उसी को कहा जाता है जो कि आयक एक बातों को पूरे दिलसे माने अमल पैरा हो ना कि सिर्फ दिलसे माने बलके उस पर अमल पैरा हो तो आप जिस मुलक में रह रहे हैं आप पूरी इमानदारी के साथ रहें और उस मुलक के गानून को और इसलाम के गानून को फॉलो करते हुए रहें तो आप देखेंगे कि ये जो हमारा मुलक हिंदुस्तान है यहां पर मुसल्मान जितने अच्छे से हैं हम समझते हैं कि शायद दुनिया के किसी मुलक में मुसल्मान इतने अच्छे से होंगे मैं किसी मुलक का नाम लेना नहीं चाहता लेकिन आप देखेंगे कि जो खुद को मुसल्मान मुल्क कहते हैं उन्ही कि यहां आए दिन मसाजिद के अंदर बंविश्फोट होते हैं गोलियां चलती हैं और खुद को मुसल्मान भी कहते हैं जबके मुसल्मान क्या है कि इसलाम धर्म में कहा गया है कि नमाज जैसा कि अभी हमारे भाई ने जिकर किया कि नमाज के बारे में कि नमाज बहुत ही बुनियादी चीज़ है का जाता है कि सबसे पहले मरने के बाद नमाज की पूछ होगी खबर के अंदर इसके लिए वजू क जरूरत पड़ती है अगर वजू नहीं है गौतम जी बिलकुल बिलकुल तो हमारी नमाज नहीं हो सकती नहीं पूरी नहीं हो सकती है किसी भी फिर्थे के हो बिलकुल उस वजू के बारे में कहा गया है कि आप वजू के पानी को बेजा खर्च ना करें पानी को बेजा खर्च ना कर यानि तीन बार अगर हाँ धोने का है तो उसको आप चार बार चार बार कत्त ही नहीं धो सकते हैं यह इसलाफ हो अगर तुम दर्या के पास भी क्यों ना बैठे हो अब वजू कर रहे हो फिर भी कम पानी खर्च करो जी बिलकूल तो मेरा बतलाने कि अगर बतलाने के में बात करता हूँ कि यह वही मजभ है जो वजू के पानी को जादा खर्च करने से भी रोकता है यह मजभ भला किसी के खून बहाने की अजासत कैसे दे सकती है और खुद को इसलामिक मुल्क काने वाले मसाजिद के अंदर जो है बंबारूद और गोलियां चलाने वाले ऐसा नहीं हो सकता है हम कल भी एक तो बहुत अच्छी और बहुत गंभीर बात आपने कही कि इसलाम के कंसेप्ट में भी मादरे वतन और धर्टी की रक्षा सुरक्षा यह बहुत बड़ी बात है यहाद एसल हम विशे पर चर्चा कर रहे हैं उसी पर हमारे हैं उसी पर आ र जैसे संस्कृति नहीं कह सकते हैं उसको सभ्यता कह सकते हैं भासा है बोलियां है वो आपस में बड़ा ही सुईकारिता के साथ देखिए अब आपने इसलाम के बात की तो मैं यह बात कह रहा हूं दरसल हम सभी भारते हिंदू है ठीक है जी यह बहुत कम लोग एक धारना रह ही है कि हिंदू शब्द सींदू से बना जी जी मैं इसको नहीं मानता है मैं तर्ग देता हूं लोग यह कहते हैं कि अरफ से जो लोग आए तो साक आउचारन नहीं कर पाते थे अगर साक आउचारन नहीं करते तो उनका सलाम कैसे था यह नहीं वाद शी जो गालत त्यों आए बिल्कुशरण अपार अरब just नहीं किया कैसे था यह दरसल प्राफिट मुहम्मथ के समय यह अरभी शब्द हिंदा और हिंदी Prophet Muhammad जी से खुब्सूरत समझते थे सुन्दर समझते थे उसे बोलते थे यह दे कोई हिंदा है यह दे कोई हिंदिवी है जो सुन्दर लोग होते थे बड़े सॉले सॉलोने लोग होते थे बड़े प्यारे लोग होते थे और उस दो में नाम रखे जाते थे अरब में हिंधा हिंदिवी हिंदू ये नाम रखे जाते हैं जो वहां से जो लोग आए प्रॉफट मुहम्मध के समय ही उनके हिरत के तीसरे साली लोग ने आने शुरू कर दिया था केरल में लोग आने लगे थे मालबार में लोग आने लेगे तामिलनडू में लोग आने सिर्फ यह नहीं कि जो सनातन धर्म ही थे, और सनातन धर्म तरह पर विश्व में इस जिसके एक धर्म है दिसक्ति वह सनातन सहरो जी इसमें समरस्ता, कि बहुंद्ध इन समरस्ता अगी हिंदू शब्द किस ने दिया आपके यहां प्रकाण बैठे में पांडीसर बैठे में यह पताएंगे कि वेध में यह शचित का इस्तमाल होता है? यह विल्कुल नहीं. हिंदु शचित का प्रयोग कहां आता है? किसी वेध मनी नहीं है, किसी उपनिशद मनी है? और एक और समरस्ता की बात करूं, अल्लाश अब जो है, वो शवपनिशद में इलाश शब्द आता है, आप लो जानती हैंगी, आप भी जानते हूंगी, इस अब जानती हैंगी. आप लो में शुलोग भूर रहा हूंगी, मैं मुबाइल में था, मेरा आफ है, मैं अभी जहन से निकल रहा हूँ, बता दिता हमें, इलाश और इलाश से इलाश बना उसे पर अल्लाश बना, वो परम सत्ता जिसकी पुझा करने हैं, उसे से अल्लाश चब्द बना, तो यह समर कि एक समय कोई देशी नहीं था प्रिविशु को भारती का जाता था वो तो बाद में फिर संक्या बढ़ी और लोगों ने अपने अपने खित्ते बना लिए अपने अपने देश बना लिए अपने अपने रंग राजनितिक मेडम राजनितिक दिरिश्टी से अपने अपने देश अपने अपने छित्र और अपनी अपनी एक नई सभिता लोगों ने गड़ ली है आज भी भासा के आधार पर लगता है कि कहीं ने कहीं कोई लेकिन ओवर आल जो देखा जाता है भारत में जो उसकी जो सांस्क्रितिक प बंधने काफी मजबूत है तो इस पकर और बंधन की मजबूती का अखिर कारण क्या है जैसे डॉक्र सावब ने कहा त्याग तपश्या ऐसे ही कुछ और कारण हो सकते है क्या है इस न कहना चाहरि हूं एक तो आपनी कहीं भावाशा की बहुत बड़ी पहचान है और इस पर जब भी हमला हुआ है बुलक बटे हैं पाकिस्तान हमारे सामने है बिलकुल बंगलदेश बिलकुल और अभी भी साउथ हिंडिया के लोग जब हंगामा मचाए कि हिंदी को आप एकदम से वो सब कुछ ठंडे बस्ते में चला गया हम सब जान रहे हैं जो मैं कहना चाहरी हूं अभी अभी जो बाते हो तो मेरा मानना है कि भासा बहुत बड़ी पहचान है और इसे बने रहने देना चाहिए इस पर आप हमला करेंगे तो यह तिलमिला हट आएगी संगहर्स होगा और वो विद्वन्स तक जाएगा तो पूरे पूरे डाइवर्सिटी के बाद भी ऐसी क सबलगनता सर अकेले कोई कुछ नहीं कर सकता हम सब एक दूसरे के बिना अधूरे हैं हमें जरूरत है हमें आपसी सबलगनता की जरूरत है हमारी जो यह पहचान है ये जो मुल्क हम दिख रहा है कि बिभिन्द परकार की डैवर्शिटी के बाद भी हम दिखर नहीं पाते हैं इतना हो जाता है कि नहीं ये हो गया वो हो गया फिर भी ऐसी कौन सी सक्ति है जो हमें बादे हुए है बजबूती के साथ हमको बिश्व कभी रविन नाश टैगोर की दो पंक्तियां मुझे याद आ रही है उन्होंने लिखा है हे थाय आर्ज हे था अनार्ज हे थाय आर्ज हे था अनार्ज हे थाय द्राविड चीन सक हून दल पाठान मोगल एक देहे होलेलिन राष्ट कभी रामधारीशी दिनकर ने संस्कृती के चारत ध्याय में मुख प्रिष्ट पर इन पंक्तियों को धिरित किया है और यह बताने की कोशिस की है जो आप पूछ रहे हैं जी जी कि आर्ज अनार्ज द्रवीड साक हून मोगल पाठान सभी आये और एक देहे होलेलिन कि भारतिय संस्कृती ने सब को अपने में आत्मसात कर लिया और यह श्विकारजता भारतिय संस्कृती की आत्मा है और यही उसकी समरस्ता की भी खाशियत है जी उसमें सब को पचाया बसाया आत्मलीन किया और सब को पचा करके एक सामासिक संस्कृती, दिनकर ने उसे कहा है, सामासिक संस्कृती की अउधारना भारत में विक्षित हुई, जहां बिभिन धर्मों के रहते हुए, बिभिन जातियों के रहते हुए, बिभिन भासाओं के रहते हुए, हम एक शुत्र में बंधे हुए है इसलिए काते हैं हिंदू, मुस्लिम, सीख, इसाई और आपस में हैं भाई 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 ये भारतिय संस्कृती की समरस्ता है जहां सभी ब्रात्रिवत आचरन करते हैं बिवार करते हैं और यही वो ताकत है जिसके कारण बहुत बड़े शायर मुहम्मद अलमा इकबाल की पंक्तियां मैं उध्रित कर रहा हूँ उनकी शायरी है उनना कहा कि इनान मिश्र रोमा शब मिट गए जहां से कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी दौरे रहा है दुस्मन दौरे रहा इन तमाम जंजावातों और तमाम पुथल पुथल के बाद भी हमारा श्तित्व हैं युनान मिश्र रोमा जहां मिट गए कुछ बात है कि हस्ती जोधरी जी यहीं कुछ भारतिय संस्कृति का सब कुछ है यही कुछ बारतिय संस्कृति का सब कुछ है और इस कुछ को बचा लिजे तो सब कुछ है और इस कुछ को यही तुछ बना दिया तो कुछ भी नहीं है डॉक्र साब ने बड़ी मिस्र, रोमा, विकलाव, अख्बाल के बहुत मिस्रा है, मैं भूल रहा हूँ, दुसरी पंक्ति याद है रही लताजी, उन्होंने कहा है कि एहले नदर समझते हैं उनको इमाम हिंद, क्या बात है, हैराम के वजूद पर हिंदूस ताकुनाज, नाज यह तो समरस्ता है हमारी, बड़ी बड़ी दोनो, अधायतुला जी, जो यह हमारी जो बहुत सांस्कृतिक जो स्वरूप है, विभिन नभासा, देश और यह, हमारा जो संबिधान है, वो कितना इसको मतलब आत्मसाथ करता है, जी, अभी डॉक्टर साब बात कर रहे थे, त तो इसके दो पहलू है, एक तो जो डॉक्टर साब ने बहुत डिफाइन किया अच्छे से, और दूसरा हमारा कंस्टिचूशन भी है, जी, बिलकुल, डॉक्टर वीम राव हम बैटकर ने, जब कंस्टिचूशन बनाने के वक्त, काफी वक्त लगा इसमें, तो इसमें एक बात की खास ख्याल रखी गई, जो के इसकी एक एक बात इनसानियत को पैगाम देने का काम करें, और हर किसी के अंदर एक्वालिटी हो, जात पात के बनियाद पर, धर्म के बनियाद पर, रंगो नसल के बनियाद पर, इस कंस्टिचूशन में कोई ऐसी बात ना आए, ये भ आज भी देखते हैं कि आप मंदिरों के सामने कई हम लोग जाके और परसादी लेते हैं, ये हमारी महबत है, होली और दिपाउली में शायद आप, साथ साथ, जी साथ साथ, और उस वक्त हमें देखेंगे तो शायद आप न पहचान सकें, कि हमारे दोस्त हमको टीका भी आते हैं, बहुत खुद, जी, और शाम को जो मगरिब की आजान होती है, आप देखेंगे, कई जगों पर देखेंगे, देहातों में, शहरों में, हमारे मुस्लिम भाई से ज्यादा हमारी हिंदू बहने भाई अपने बच्चे को लेकर मस्जित के सामने दरवाजे पर ले, देखेंगे, गौतम जी, अच्छाई और बुराई दोनों एक गाड़ी के दो पहिये के तरह, वो तो साथ चलना ही है, लेकिन सत्त मेयो जयते, जयते, एक छोटी सी कहा नहीं है, यह बड़ी गंभीर वाजी जी, सरोज जी, कुछ आप बहुत चोटी सी कहा नहीं है, श जी, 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 बिल्कुल, जिसको नफिली रोजा, अब वो रोजा रखे हुए थी, एक हमवतनी अपने देश के एक महिला आई, मस्जित के सामने की, मैंने मनत मांगी थी, कि मेरा बच्चा टीक हो जाएगा, तो मैं यहां आकर खीर लोगों को खेलाउंगी, यह बहुत मश शाम का समय था, नमाज का दा योखतो है, एक और नमाज होनी थी, एक आसर की नमाज होती है, चार बजए के आसपा bodies असकार बज़े, उसका मगरिब शाम की नमाज होती है, तो लोग बोले, और नहीं आए, हम लोग रोजे से हैं, कैसे तुमारा खीर ऑखा खनेंगे, व और गौतम ये बात से बात निकल जाती है, ये मैडम आप इस पर कुछ कहना चाहेंगे इस विशैपर? सेर, मैं तो बिलकुल प्राक्टिकल बात करना चाहती हूँ, आज अभी के संदर में जोड़ते हूए, तो मैं आपको बता हूँ, कि जब मैं अपने कॉलेज में पढ़ाती हूँ, मेरे सामने जब मेरे बच्चे बैठे होते हैं, मुझे उनसे नाम जब मैं पूछती हूँ, औ इतनी ही मेरे पास मुस्लिम लड़के भी होते हैं, और आपको बताओ, जब मैं उन्हें बताती हूँ, भक्तिकाल पढ़ारी होती हूँ, तो वो जितनी दिल्चस्पी से सूफी कावे समझते हैं, उतनी ही दिल्चस्पी से वो पूरा का पूरा राम कावे और सूर कावे भी समझते हैं बलकि अगर कुछ छूट जाए तो फिर से मुझसे तगादा करते हैं कि यह रहो गया है मुझे बताएं तो यह मुझे बहुत खुशी देती है और उस वक्त ही मुझे आहसास होता है कि राजनीती और सियासी हमें कितना भी तोड़ ले हम जो आपस में जो जुड़ रूप से जो परिलख्शित करता है वो कहते हैं कि फर फर इल्म कितावा वाला राम रखायो का जी हाज मुक्के जाकर हज पढ़ी आईो नाम रखायो का जी फर समसीर मुझाः कुछ नहीं कीता यार नो कीता राजी मतल Boght में इतने बरे संथ जो उन्होंने कहा कि बले साने क कुछ नहीं किया और भगवान को ही राजी कर लिया तो ये जो भगवान की पूजा है भगवान का जो मन्नत है वो हमारी सक्ति और हमारी ताकत है जो भारत की जो परमपराएं रही है जो भारत की जैसे आपने कहा कि भारत का जो सुरूप भारत की जो अबधारना ये अबधार अवधार्णा क्या रही है जो भारतियता को लीड करती है भारतियता को परिप्रस्तुत करती है यह अवधार्णा क्या है भारत और भारतिय संस्कृति आस्था प्रधान रही है और भारत की संस्कृति त्याग तपस्या और आत्मुबलिदान की संस्कृति है आप पूछ रहे हैं, मैं आपको बताऊं कि हमारे रिशी महर्शियों ने जो दर्शन दिया, जो बिचार दिया, चानक नीति का सलोक है और ये भारत की अवधारना भी है, उसमें लिखा हुआ है चौदरी जी, यह अपना है अयम नीजह परो वेती और ये दूसरे का है, गणना कौन कर रहे हैं, गणना लगु चेते साम, कि जिनका चित लगु है, हिर्दय लगु है, ऐसी गणना वे करते हैं, लेकिन भारत क्या है, उदारचरिता नामतू बसुधाई वकुटूम्ब कम, हर्स इस लाइक फेमली, इस कंसेप्ट इज इन दो वर्ल्ड, कि जहां पूरे विश्व को एक परिवार मानते हैं, और यही भारत की सबसे बड़ी खुबी है, यही भारत की शमरस्ता है, जहां सब को एक मानते हैं, जहां लगु चीत वाले अपने और पराय का भेद करते, नहीं करता है, और इसी उदार चरिता नाम तु भरत बहुत उपनिशद का मंत्र है सर, आप सभी जानते हैं, जब प्रार्थना रिशी करता है, तो क्या काता है? शरवे भवन्तु सुखि नहें, शरवे संतु निरामया, शरवे भद्रानि पस्यंतु, मा कस्चित्तु खुभागो भवेत। सभी सुखि हों, सभी मिरोब हों, और कोई दुख का भागी नहीं बने यह विशालता और यह दृष्टी ही भारत को भारत बनाये हुए है, विशालता, सरोज जी, अभी जो आस्ता की बात कर रहे हैं तो उसमें मुझे मीर का शियर याद आता है, मीर तकी मीर, और वही मूल है हमारे भारतियत हमें वही आस्ता है उसे हम माने तो ऐस कभी कुछ ऐसी बात ना हो जो थोड़ी बहुत मीन मेक दिखने को मिलती है जरसल उसकी वज़ए यह कि हम धार्मी के नहीं दर्मांद होते जा रहे हैं उससे हमें बचना चाहिए वो मैं शेयर कहूंगा मिर्टकी मीर क है कि उसके फरोग हुसन से जंके सम्मे नूर उसके फरोग हुसन से हुसन सौंदरी फरोग विकास उसके फरोग हुसन से जंके सम्मे नूर वो शम्माए हरम हो मक्का मदिना का वो शम्माए हरम हो या दिया सोमनात का बहुत खोब शम्माए हरम हो या दिया सोमनात का वही तो बहुत उसी के फर्गोजिसे दिया जलते हैं और शमा रौशन होती है और यही बातियता है बातिया दरसल एक धर्म नहीं एक संस्कृति है और दरसल गलबल कब होती है जब हम हिंदू को धर्म मानने लगते हैं बिलकुल बिलकुल जब हम उसे संस्कृति मानने लगेंगे वही बात यता है मैडम आपका मतलब हिंदू को धर्म उसको संस्कृति कैसे बाइफर्केट कर सकते हैं आप क्या लगता है इसकी सबसे पहली सुरुवात हमें घर से मिलती है बहुत सारे घरों में मिलती है बहुत सारे घरों में थोड़ी कम मिलती है लेकिन मिल जाती है कि हम सिर्फ हिंदू नहीं है, हम इंसान है और हमारी पूरी संस्कृती है जिसे हम लेकर चल रहे हैं जिसमें गैर हिंदू भी आते हैं जैसे इनों ने कहा गैर मुस्लिम वाली बात ठीक वैसे ही हमारे घरों में भी ये बात कही जाती है कि गैर हिंदू भी आते हैं और वो सब मिलकर हम भारत बनते हैं हम जिस घर में रह रहे है, हम जिस महले में रहे है भारत तो बहुत बड़ा कंसेप्ट है हम छोटे असने पर भी अगर सोचे तो एक क्लास, एक घर, एक महला जो है वो भी हम सबसे मिलकर बनता और जो मैं पहले दफ़े आपसे बात कह रहे थी, संगलनता वाली बात, जो वापिस उस पर आऊंगी, कि ये चीजें जुडती हैं, मैं बहुत ज़्यादा विसे संग्यता वाली बात नहीं कहना चाहरी हूँ, क्योंकि वो सर लोग हैं, कह रहे हैं, लेकिन मैं जो वैवारी पाएंगे हम पर सासन करने के लिए ये बात हमारे नवी वक जानते हैं आज के, तो ये सारी चीजें हैं जो हमें बनाती हैं, हिंदू और मुस्लिम से अलग हिंदूस्तान हमें बनाती है, हिदायत अलाजी, बड़ी बड़ी, ये जो विसे है ना, ये काफी पर चाहिए, कि बड़ा रोचक भी है, काफी रोचक है, तो क्या लगता है, कि हमारा जो हमारी इन्हों ने कहा कि हमारी जो संस्कृती है, आयंग निजा परोवेती, गनना लगुचीत साम, उदार चेड़ता नाम तूबस्थाइब कटमत, मीर तकी मीर को आपने कहा, आपको क्या लगता है, कि मीर तकी मीर, डॉक्र साहब का जो वाकिया है, वो कहा तक हमको, गौतम जी, बात शेयर से हुई, तो शेयर में ही करनी चाहिए, मनवर राना एक मशहूर शायर गुजरे है, वो अपने एक शेयर में कहते हैं, कि मैं अर्दू में घजल कहता हूँ, तो में भवदी मुस्कुराती हैं, क्या बात, मा से गले लगता हूँ, मौसी मुस्कुराती है, क्या बात, बहुत अच्छा, यह भारत एक आस्थाका मुल्क है, जिसे हम मजहभी भी कह सकते हैं, और दुनिया में दो ही तरह के लोग हैं, जिसको एक को आस्थिक और दूसरे को नास्तिक कहा जाए आप हाथ जोड के परातना करें या कोई हाथ पहला के दोआ मांगे वो आस्तिक है और यही आस्ता आज हमें पूरी तरह से जोड के रखा है यह आस्ता हमें इनसानियत का पैगाम देता है आप देखें मुहम्मद सहाब का एक कौटेशन है जिसको मैं कोड कर रहा हूँ खाने काबा की अहमियत मुसल्मानों के नजर में बहुत ज़्यादा होती है जे बहुत ज़्यादा तो वो खाने काबा के तरफ देखते हैं और कहते हैं कि आए खाने काबा आए बैतुल्ला तुम्हारी आहमियत हमारे दिलों में बहुत है अगर तुझे कोई तोड़ता है तो मुझे बहुत तकलीफ होती है लेकिन इससे ज़्यादा तकलीफ हमें उस वक्त होगी जब एक इनसान दूसरे इनसान के दिल को तोड़ता है जी बिलकुल ये आस्था ये कॉंसेप जिस मुल्क में और जहां के लोगों के अंदर आ जाए वो मुल्क को तरती के राह पर गामजन करने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती है डॉक साब आपने ही जो विशय छेरा था आस्था का ये देश है और हमारी परमपरा आस्थात्मक परमपरा रही है और इस आस्थात्मक परमपरा में जो हमारा अभी तक का चिंतन है जो सनातन चिंतन चलता हुआ आया है तो भविश्य का क्या है भविश्य में क्या हम इसी चिंतन पर रहेंगे इसी संस्कृति के साथ बदे हुए रहेंगे कि आने वाले समय में आपको क्या लगता है कुछ परिबर्तन भी हो सकता है भारतिये संस्कृती की जो मूल भूत चेतना है इसको आप आत्मा कहिए वो बदलने वाली नहीं है और हम उसी पर आगे बढ़ सकते हैं उसी पर हम विश्व गुरु बन सकते हैं उसी पर हम विख्षित राष्ट हो सकते हैं उसी पर हम सारी भौतिक अध्यात्मिक उपलब्धियां प्राप्त कर सकते हैं उपनिशत का एक स्लोख है आप सभी जानते होंगे जो भारतिय संस्कृति की छेतना है शमरस्ता का मूल है उसलोख बहुत प्रशिद्ध है मात्रिवत परदारेशु अपरद्रब्बेशु लोस्टवत आत्नोवत शर्वभूतेशु यह पस्यती सहपंडिता मात्रिवत परदारेशु कि दूसरी स्त्रियों को माता की तरह देखो चेतना भारतिय संस्कृति परद्रब्बेशु लोस्टवत और दूसरे का धन मिट्टी के धेले की तरह है आत्नोवत शर्वभूतेशु अपना ही तरह अपने तरह सब को देखोगे यह पस्यती सहपंडिता जो यह देखता है वह पंडित है वह अचार्ज है और भारत की जो मूल चेतना है जिस पर समरस्ता टिकी हुई है इसी पर है ऐसा नहीं कि लूट लाओ कुट खाओ नहीं भारतिय संस्कृति की यह चेतना नहीं है इसलिए भारत इन्हीं मुल्यों के अधार पर विशुगुरु था और पुनह इन्हीं मुल्यों के अधार पर विशुगुरु तो इसको और जादा संसार में दुनिया में अपने यहां कैसे इसको विकास हो कैसे इसको फैलाया जाए समरस्ता को जी इसके लिए हमें आपस में मिलकर रहना है शवहार्द को बनाए रखना है प्रेम की भावना को जगाए रखना है और हिंदुस्तान में सभी धर्मों के लोग सभी मजभबों के लोग एक है और उनमें कोई बाहरी भीन्यता भले हो मगर आंतरिक भीन्यता नहीं है मैं केवल एक साहित से आपको धारन देना चाहूँगा अकबर दर्बार के नौरत्न थे जिसमें अब्दूल रहीम खान खाना भी एक थे जी बिलकुल और तुल्सी के बड़े दोस्त थे तुल्सी ने जब राम चरित मानस पूरा किया तो अकबर तक सुचना गई अकबर ने भी चाहा था कि तुल्सी दास दर्बार में आए और अकबर चरित मानस लिखें तुल्सी ने स्विकार नहीं किया लेकिन रहीम से अकबर ने प्रतिक्रिया मांगी अब ज्यान से सुनिए रहीम से यो मुशलमान थे और रामचरित मानस पर प्रतिक्रिया मांगी कि आप रामचरित मानस के बारे में बताएं क्या है रहीम ने दोहा लिखा है कि रामचरित मानस बिमल पहला वार कि राम चरितमान से बिमल असंतन जीवन प्राण हिंदुआन को वेदसं अयवन ही प्रगटे कुरान क्या बात ये समरस्ता है क्या बात ये समरस्ता है ये हिर्दे की उधारता भी है तो इस समरस्ता को इस समरस्ता को जो जो जिस चीज़ को हम अभी तक मानते जानते समझते और उसको आत्मसाथ करते हुए आए हैं आने वाले समय में कैसे इसका हम विश्थार कर सकते हैं कैसे पसार कर सकते हैं मेरा जही कहना है कि हमें राजनीती से स्यासत से विल्कुल दूर रहना चाहिए क्योंकि आत्मा को कहीं न कहीं छूती है और मस्तक्स में आती है हमारे विचार बनते हैं हमें उससे बचना चाहिए क्योंकि समरस्ता थो हमारे मूल में है ऐसा ना होता नजीर हुए एकबर हुए रहीं हुए रस्खान हुए रसलीन हुए एक लंबी प्रमप्रा है इस ने कान हा पर शाता है और मुल्य की बड़ी बात बुल्ले शाह की बात कर रहे थे गौत्म भाई तो बुल्ले शाह तो यहां तक कहता है कि होली खेरूंगी कह कर बिस्मिल्ला खाल रहते English लंबी कवीता ह जब आप उसे मिलाते है ना तभी फिर वो और जब कोशिश की जाती है कि एक ही रंग हो कभी ऐसा होता है क्या अगर एक बाग में हर तरह के रंग हो तो कि इतना अच्छा लगेगा और मैं कहे दो नहीं एक ही रंग के सिर्फ फूलों पुरे राची में तो अच्छा लगेगा क्या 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 क मतलब अब क्या है ना कि हमारी संस्कृती का जो उदार पक्ष है उसका कैसे प्रसार बिस्तार किया जाए देखिए सहरोज जी की बात से मैं इत्फाक रखता हूं लेकिन शायद पूरी तरह से नहीं क्योंकि जिस सियासत की ये बात करते हैं सियासत को हम बहुत बड़ी कांदारी के साथ अपने काम को अंजाम देना दोसी चाहे कोई भी हो एकॉर्डिंग टू एक्ट उसको पनिश करना बिलकुल उसमें तरसुबात के चश्मे को पूरी तरह से उतार के रख देना कौन क्या है नहीं है शायद इसलिए अदालत के अंदर देखेंगे कि पट्ट अधरा कौन है ये असल सियासत है और सियासत जो है क्या है हकुमत है ये बहुत बड़ी अबादत है हाँ इस नाम को गंदा जरूर किया गिया है जिसके वज़े से आज शहरो जी जैसी शखसियत उची शखसियत पढ़े लिख ए माशाल्ला जो को इनको यह कहना पड़ है कि स पूटे हुए दिलों को आपस में कैसे जोडा जाए क्यों न हमें अपने तरफ से एक जूट का ही सहारा लेना पड़े बिलकुल ये असल से बहुत अच्छी बात मैडम बहुत अच्छी बात दायतुला भाई ने कहा कि सबसे बड़ी बात ये होती है कि दो हर्दय को प्रेम कै कैसे किया जाए हापस में कैसे दोनों को मिलाया जाए ये सियासत होती है हमारी जो उदारता है उदार संस्कृति है इसको और कैसे विस्तार दिया जाए इसका और कैसे प्रसार किया जाए बहुत संचित में सिर्थ दो बाते कहना चाहूंगी और सर जैसा कह रहे थे मैं बिल पूरा देस और पूरी दुनिया हमारी जहलती है तो संस्कृति संस्कृति रहने दे सनातंधन को सनातंधन दे ठीक यही बात हिंदूों पर जैसे लागू होती है बिल्कुल मुसल्मानों पर भी लागू होती है कि आप भारतिय संस्कृति के साथ रहें रचे बसे और इसको सम्मान दें सर्में सिर्फ एक बात कहना चाहती हूँ हर घर की मा को मुझे सियासत से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि मुझे मालूम है सियासत गंदी ही है ये रणनिती है ये राजनिती है जो सफाक सही सूरत इसकी होनी चाहिए थी वो है नहीं वो नहीं है इसकी कोई भी किसी भी तरह कि कोई कर ले इसकी फूजा फूजा मैं नहीं कर सकती मैं तो बस यही विनती करती हूँ, कि हर मां से, आप कहना क्या चाहती हैं? सक्षे पहली बीज आपको डालनी है अगर ये बीज आपने डाल दी हमने इतने सारे अभी हम लोगोंने कितने लोगों के नाम देखे सच पूछिए ये एक परसेंट है 99 परसेंट लोग छूट गये हैं और ये सब इसी वज़ा से हुए डाउब साब अब हम लोग मतलब अंतिम चरण में हैं थोड़े से चंद सब्दों में हमारी जो संस्कृती है उसको एक दम बिल्कुल मैं चार पंक्तियों में समाहर करना चाहता हूँ हमारे दर्शकों को जी दर्शकों को और प्रार्थना भी करता हूँ कि ये भाव बना रहे तो हमारी सम्रस्ता भी रहेगी और हम प्रसन भी रहेंगे हे प्रभू बर दीजिये सुख मै अखिल संसार हो हे प्रभू बर दीजिये सुख मै अखिल संसार हो हर हिर्दय में प्यार के वल प्यार के वल प्यार हो हर हिर्दय में प्यार केवल प्यार केवल प्यार हो दुर्गुनों दुर्भावनामों से बचें प्राणी सभी और मध्य दो हिर्दयों में शद भावना शद भाव हो शद भावना शद भाव हो शेरो जी बिलकुल चंद सब्दों में हमारे दर्सकों को आप कुछ कहना चाहेंगे इस संदर्व में. बस जो पहले बात कही थी, मैं उसी पर कायम हूँ. और अपने अंदर थोड़ा सा नदी बचा लेजिए, थोड़ा पानी बचा लेजिए. क्या बात है? थोड़े खुश्बू बचा लेजिए, थोड़ा रंग बचा लेजिए, पानी बचा लेजिए, खुश्बू बचा लेजिए. हाँ. मैं की बात से हम पूरी तरह से इत्फाक रखते हैं, कि इन्हों ने आपसी भाईचारे बनाने की आप जो बार बार की इसका क्या उपाय है, कि आगे कैसे किया जाए, कि हमारे अंदर ज्यादा से ज्यादा मतलब मुहबत बनी हुई. आपसी भाईचारा. तो आपने बहुत अच्छी बात करे कि हम अपने बच्चों को ये सिखला है, कि तुम जिस मजभब के हो, अपने मजभब पे अमल करते हुए, दूसरे के मजभब की कदर करने वाले बन जाओ. आदर, आप आदर करने वाले बन जाओ. बढ़म चंद सब्दों में. कि आप अपने लिए भी सम्मान रखें और दूसरे के लिए भी सम्मान रखें. और इसी सनातन चंदन और धन संस्कृती के साथ हम लोग जीते रहें हैं और आने वाले समय में इसी का प्रचार विस्तार करते जाएंगे. इनी चीजों के साथ, इनी सबनों के सा इनी मंधन चिंतन के साथ हम बिनामलेंगे आप लोग हमारे स्टूडियों में आएए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही विश चुनतन के साथ हम फिर आपके सामने प्रष्टुत हूँगे आने वाले समय में तब तक के लिए हम अपनी टीम के साथ आपसे विदा लेते हैं जोहार धन्यवाद